ये DAV class 8 Hindi का एनुअल एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर है, जो आपका 6 मार्च 2023 को हुआ है। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन करेंगे। आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है और कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। ये क्वेश्चन पेपर मुझे व्हाट्सएप पे एक स्टूडेंट ने भेजा है। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट ने टेलीग्राम पे भी ये पेपर मेरे पास भेजा है, जिसका क्वेश्चन पेपर, जिसकी पीडीएफ बिल्कुल साफ़ थी, वो क्वेश्चन पेपर मैंने ले लिया है। तो आप सबका धन्यवाद। तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है और हो सकता है मैं कोई क्वेश्चन का आंसर आपको गलत बता दूं, तो आपने कमेंट करना है, कमेंट में बताना है, डिस्कस करना है, ठीक है, आपस में। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है एक पैराग्राफ है, गद्यांश दिया हुआ है, उसको हमने ध्यान से पढ़ना है और फिर क्वेश्चंस के आंसर हमने देने हैं। तो ये पैराग्राफ है हमारे पास और फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र निर्माण के लिए छात्र के लिए छात्र छात्राओं को किन कार्यों में रुचि लेनी चाहिए? तो इसका आंसर होगा समाज सेवा के कार्यों में। सेकंड है, विद्यार्थी के संपूर्ण व्यक्तित्व विकास हेतु क्या आवश्यक है? तो क्या आवश्यक है? सामाजिक ज्ञान। थर्ड है, समाज सेवा साधन है राष्ट्र की आत्मा को समझने का, राजनीति में प्रवेश करने का, अपने को सुखी बनाने का, मानवता की सेवा करने का। तो समाज सेवा राष्ट्र की आत्मा को समझने का साधन है। फोर्थ है, सामाजिक परिवेश से जुड़ने की आवश्यकता क्यों बताई गई है? तो राष्ट्रीय चेतना और दायित्व की समझ के लिए। फिफ्थ है, सेवा कार्यों से विद्यार्थियों के व्यक्तित्व में किन गुणों का विकास होता है? तो किन गुणों का विकास होता है? सहकारिता और आत्मत्याग। सेकंड प्रश्न है हमारे पास, ये भी हमारे पास एक गद्यांश है, इसको भी हमने ध्यान से पढ़ना है और इसको पढ़कर क्वेश्चंस के हमें आंसर देने हैं। तो फर्स्ट है इसका, मनुष्य की कौन सी वृत्ति से उसे पर्यटन, कौन सी वृत्ति उसे पर्यटन के लिए प्रोत्साहित करती है? तो इसका आंसर आएगा जिज्ञासा। सेकंड है, पर्यटन के किस कार्य में विशेष, किस कार्य में विशेष रूप से सहायक होता है? पर्यटन किस कार्य में सहायक होता है विशेष रूप से? तो ये ज्ञान प्राप्त करने के लिए। थर्ड है, पर्यटन क्या देखकर मुख्यतः, पर्यटक क्या देखकर मुख्यतः आनंदित होते हैं? तो प्राकृतिक सौंदर्य देखकर आनंदित होते हैं।
फोर्थ है, पर्यटन के पश्चात मनुष्य कैसा अनुभव करता है? तो नवीन उत्साह व स्फूर्ति अनुभव करता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक है तो हम कह सकते हैं पर्यटन का महत्व। नेक्स्ट हमारे पास है व्यवहारिक व्याकरण। व्याकरण के क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट है, इसमें हमने अनुसार या अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग करना है, तो इसमें आ जाएगा, यहाँ पे आएगा ह के ऊपर चंद्रबिंदु आएगा। नेक्स्ट है, लिफाफा शब्द में उचित शब्द पर नुक्ता लगाना है, तो नुक्ता कहाँ आएगा लिफाफे में? दोनों फ के नीचे आएगा, दोनों फ के नीचे बिंदी आ जाएगी, ठीक है, दोनों फ के नीचे बिंदी आएगी, लिफाफा, ठीक है, लिख भी देते हैं, चलो यहाँ पे भी आएगी और यहाँ पे भी। नेक्स्ट है, दुर्गण शब्द में र के उचित, र का उचित प्रयोग करना है। र का, र कहाँ आएगा इसमें, ये गलत लिखा हुआ है, इसको सही ढंग से लिखना है तो ग के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। सद उपसर्ग में मूल शब्द जोड़कर नया शब्द बनाइए। नया शब्द बनाए तो कुछ भी बना सकते हैं, सदगति, सद्भावना, ठीक है। एक शब्द का प्रयोग करके नया शब्द बनाइए, मासिक, मासिक, धार्मिक, नाविक, ठीक है, बहुत सारे शब्द बना सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, अक्षी शब्द का तद्भव रूप लिखिए। तद्भव रूप अक्षी का तद्भव रूप होगा आंख। नभ शब्द के दो पर्यायवाची शब्द, तो आप नभ के तो कितने भी लिख सकते हैं, गगन है, आसमान है, आकाश है, ठीक है। सबल शब्द का विलोम शब्द लिखना है हमने, सबल का विलोम लिखना है तो होगा निर्बल। निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द दूर की सोचने वाला, दूर की सोचने वाला हम कहेंगे दूरदर्शी, दूरदर्शी। संधि करनी है, गण जमा ईश, गण जमा ईश होगा गणेश, बिल्कुल आसान था ये तो। स्वच्छंद शब्द में संधि विच्छेद करना है, स्वच्छंद की संधि विच्छेद होगी सव जमा छंद।
निम्नलिखित समस्त का आ, समस्त पद का विग्रह करके समास का भेद बताइए। तो यथा समय, इसका विग्रह होगा समय के अनुसार, समय के अनुसार। और समास का नाम अगर बताएं तो समास होगा अव्ययी भाव, अव्ययी भाव समास होगा ये। ख है इसका विग्रह का समस्त पद बनाकर समास का भेद बताइए। माल के लिए गोदाम, तो ये होगा माल गोदाम, माल माल गोदाम। और इसका अगर हम बताएं तो समास होगा तत्पुरुष, तत्पुरुष समास होगा ये। क्वेश्चन नंबर नाइन है, रचना के आधार पर वाक्य का भेद। गांधी जी नहीं चाहते थे कि ये कौन सा विचार दूसरों पर लादे जाएं, उनके विचार दूसरों पर लादे जाएं, तो ये होगा मिश्रित वाक्य, ये होगा मिश्रित वाक्य। नेक्स्ट है वाक्य का अर्थ के आधार पर वाक्य भेद। अर्थ के आधार पर यदि तुम मेहनत करोगी तो तुम्हारे अच्छे अंक आएंगे। अर्थ के आधार पर करें तो ये होगा संकेतवाचक, संकेतवाचक। निम्नलिखित वाक्य का शुद्ध रूप लिखिए। उसके तो सारे इरादे पर पानी बह गया, तो उसके तो सारे इरादों पर पानी फिर गया, ठीक है, उसके इरादों पर पानी फिर गया, ऐसे भी हो सकता है। उसके तो सारे इरादों पर पानी फिर गया, बह की जगह क्या आ जाएगा, फिर गया आ जाएगा, क्योंकि ये मुहावरा है, पानी बह गया नहीं होता, पानी फिर गया होता है, ठीक है। तो मुहावरा है, उसके तो सारे इरादों पर पानी फिर गया, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं उसके इरादों पर पानी फिर गया, उसके इरादों पर पानी फिर गया, दोनों ठीक है। ख है, निम्नलिखित वाक्य में उपयुक्त स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाइए। विराम चिन्ह लगाना है हमने, तो एक दिन देखा के बाद अल्प विराम आ जाएगा, फ्लोरा कहीं घूमने गई पूर्ण विराम आ जाएगा, ठीक है। तो ये था इसका। नेक्स्ट है, निम्नलिखित मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए, आसमान सिर पर उठाना, ठीक है। तो आप इसका वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं, कुछ भी आप अपनी मर्जी से बना सकते हैं। अध्यापक के जाते ही कक्षा में विद्यार्थियों ने आसमान सिर पर उठा लिया, बना सकते हैं आप कुछ भी। नेक्स्ट है, वाक काव्य पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार का नाम बताना है। फूल हंसे कलियां मुस्काई, तो कौन सा अलंकार है? इसमें अलंकार है मानवीकरण, मानवीकरण अलंकार इसमें है। नेक्स्ट है, जब एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए और उसका अर्थ हर बार भिन्न हो तो वहाँ श्लेष अलंकार होता है। श्लेष। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक अकेला तांगा था दूरी पर, कोचवान की काली सी चाबुक के बल पर वो बढ़ता था, घूम घूम के बल खाती थी सर्प से लिखी, बेदर्दी से पड़ती थी, दुबले घोड़े की गर्म पीठ पर भाग रहा वह तारकोल की जली अंगीठी के ऊपर से। तो कोचवान की काली सी चाबुक किसके समान बल खाती थी? तो सर्प सरीखी थी, सांप के समान बल खाती थी। ठीक है, तो इसका आंसर आएगा सर्प के समान। नेक्स्ट है, तारकोल की जली अंगीठी वाक्यांश का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तारकोल की जली अंगीठी क्या है, वो किस पे घोड़ा चल रहा था? तारकोल की जली अंगीठी पर चल रहा था, यानी कि सड़क पर चल रहा था। तो इसका आंसर आएगा सड़क। ठीक है, किसके लिए प्रयोग किया गया? सड़क के लिए प्रयोग किया गया। कोचवान का व्यवहार अपने पालतू घोड़े के प्रति कैसा था? बड़ी बड़ी ही बेदर्दी से वो उसको मार रहा था, यानी कि वो कठोर था। उसका व्यवहार कैसा था? कठोर था, या आप कह सकते हैं निर्दयी था। ठीक है, निर्दयी भी आ सकता है। कठोर व्यवहार था उसका, निर्दयी व्यवहार था, दोनों में से आप कुछ भी लिख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये हमने दो बी पच्चीस से तीस शब्दों में इसका आंसर देना था, ये आपने कर लिया होगा। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये भी तीन नंबर का क्वेश्चन था और अथवा में था, ये भी आपने कर लिया होगा। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, गद्यांश है। ठीक है, शाल तो समझ में आता है पर तूष क्या भला है, क्या अपनी जिज्ञासा प्रकट कर कर पाते कि पत्नी ने लकड़ी लड़की को शॉल खुद पहुंचाने के वादे के साथ विदा किया और अंतर्ध्यान हो गई। ये पैराग्राफ दे रखा है, ठीक है, लेसन में से ही दे रखा है, अच्छे पड़ोसी के गुण उसमें से दे रखा है। लेखक की पत्नी के चेहरे पर आए भय के भाव का क्या कारण था? लेखक की पत्नी पर उसके चेहरे मतलब क्यों डर गई थी, उसके जो चेहरा चेहरे पर डर का भाव क्यों आ गया था? क्या उसने गलती करी थी? उसने क्या गलती करी थी कि जो उसने शॉल उधार ली थी, जो उसने शॉल उधार ली थी, ठीक है, उस पर उसने क्या कर दी थी, उस पर चटनी के कुछ दाग लग गए थे, इसलिए वो क्या थी, डर गई थी। ठीक है, कि अब उसकी पड़ोसन उसके बारे में क्या कहेगी। सेकंड है, वह मटमेला सा गर्म कपड़ा क्या था और उसे ड्राई क्लीन करवाने में कितना खर्च आया? वो गर्म सा मटमेला कपड़ा क्या था? वो थी शाल थी वो, ठीक है, तूश की शाल थी वो। तूश यानी कि जो बकरी के बकरी होती है उसके ऊन से जो शॉल बनी है वो थी वो, ठीक है, तूश की शॉल थी वो। और वो क्या था? वो तूश का था, तू तूश की शाल थी और उसमें कितना खर्चा आया? डेढ़ सौ रुपये, ठीक है। कितना आया खर्चा? डेढ़ सौ रुपये उस पर खर्चा आया। नेक्स्ट है, पड़ोसन ने लेखक की पत्नी को किस बात के लिए दोषी ठहराया? किस बात के लिए दोषी ठहराया? उसने आ, आ, उन्होंने तूश दागी करने के लिए हमारी पत्नी को दोषी ठहराया। यानी कि उसकी पड़ोसन की जो पड़ोसन थी लेखक की पत्नी के बारे में उसने क्या कहा कि उसने जानबूझकर जो मेरी शॉल पर दाग लगाया है, ठीक है, जलन के कारण मेरी शॉल पर जो दाग लगाया है। नेक्स्ट है, तूष प्रकरण का क्या परिणाम निकला, इसका क्या रिजल्ट निकला, क्या हुआ उसके बाद? इसके बाद क्या हुआ कि महिलाओं में बातचीत बंद हो गई, ठीक है, घरों में शीत युद्ध चल रहा है और महिलाओं में यानी कि आपस में महिलाओं ने बात करना बंद कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, 25 से 30 शब्दों में हमने आंसर देने हैं, ये आपने कर लिए होंगे। क्वेश्चन नंबर 16, ऐसी क्वेश्चन नंबर 16 है, 30 से 40 शब्दों में आपने आंसर देने थे। ऐसी क्वेश्चन नंबर 18 है, ठीक है, ये पाठ में से पूछा गया है। और क्वेश्चन नंबर 19, ये हमें अनुच्छेद लिखना था। क्वेश्चन नंबर 20, ठीक है, ये पत्र लिखना था हमने क्वेश्चन नंबर 20 में, देख लिए किस तरह का आया है। क्वेश्चन नंबर 21 में संवाद लिखना था आपने। और क्वेश्चन नंबर 22 हमें दिया हुआ है, ठीक है, इसमें भी आपने एक सूचना तैयार करनी थी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।